नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है target with Goswami YouTube channel में। मैं सुनील गोस्वामी आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे और लगातार है वो स्टडी का अध्ययन कर रहे होंगे। आज का हमारा Haryana gk का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जिस टॉपिक का नाम है राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, संरक्षण केंद्र और सामुदायिक केंद्र जो बनाए गए हैं। काफ़ी अच्छा टॉपिक है, बहुत ही कम टाइम में इसको कवर करेंगे हम और बिल्कुल डिटेल से करेंगे। यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो मैं गारंटी देता हूँ कि यहाँ से आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये स्पेशल टॉपिक की डिमांड आई थी कि टॉपिक वाइज जो है हमारे को कवर करवाया जाए, तो इसमें हमने तीन चार टॉपिक ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूँ। तो वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा। और एक छोटा सा सजेशन और है आप सभी बच्चों को, Hssc के एग्जाम की अनाउंसमेंट हो चुकी है, लगभग पचास एग्जाम की डेट आ चुकी है। और हरियाणा जो कांस्टेबल का एग्जाम है उसका तो एडमिट कार्ड का भी बता दिया गया नोटिस, तो वो भी आप चेक कर लें, ठीक है। नोटिस तो आएगा, एग्जाम होगा तो। तो बच्चों से ये एक सजेशन ये है कि ज़्यादा टाइम आप यूट्यूब पे ना दें, बहुत ही शॉर्ट टाइम दें यूट्यूब पे। जो टॉपिक आपको लगता है कि हाँ मुझे ये समझना चाहिए तो उसी पे, ऐसा नहीं सारा सारा दिन आप यूट्यूब पे बैठे रहें, ऐसे सिलेक्शन नहीं होगा। सिलेक्शन आपकी जो बुक्स आप पढ़ रहे हैं उन्हीं से होगा। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, जो आपने शॉर्ट नोट्स आज तक जो आपने यूट्यूब से या बुक्स से पढ़ के आपने शॉर्ट नोट्स तैयार किए हैं अपने एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए, तो वही आपको काम आएंगे। उन्हीं को ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करें, नई चीज़ों के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े। तो चलिए करते हैं शुरुआत इस बहुत ही बेहतरीन से टॉपिक की, इस मोटिवेशन के साथ कि मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता, हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता, जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। यदि आपने कर्म अच्छे किए हैं, आपने मेहनत की है, लगन से अपने टारगेट को अचीव करने के लिए आप तैयार हैं, तो ज़रूर आपको सफलता निश्चित मिलेगी, सिलेक्शन आपका श्योर होगा। अभी तक आपने ऐप डाउनलोड नहीं की है तो यहाँ पर आपको दो तो कोर्स अवेलेबल हैं जो Hssc रिलेटेड हैं, और इतनी कम फीस में आपको कहीं भी कोई कोर्स मिल जाए तो मैं आपको फ्री में दूंगा। एक बार विजिट कीजिए, टेलीग्राम जो ऐप को डाउनलोड कर लें, प्ले स्टोर पे जाके Target With Goswami, और यहाँ फ्री में इतना कंटेंट है आपको घूमने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ से डाउनलोड कीजिए और फटाफट जो है रिवाइज कीजिए। अब इस टॉपिक में चार मैंने बताया कि राष्ट्रीय उद्यान पढ़ेंगे हम, हरियाणा के प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य, वन्यजीव संरक्षण केंद्र, सामुदायिक आरक्षित केंद्र। ये एक नई कैटेगरी समझ लो आप। तो बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन है अभी तक कि कितने जो हैं वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, कितने हैं, सात हैं या आठ हैं। तो बच्चे आज वो कन्फ्यूजन मैं आपका दूर कर दूंगा। सारी किताबों में बहुत सारी मिस्टेक्स हैं, ठीक है, और बहुत सारे यूट्यूब वाले भी आठ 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 पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं शुरुआत श्री गणेश। सबसे पहले हम बात करेंगे राष्ट्रीय उद्यान की। तो हमारे कई बार तो सिंपल सा क्वेश्चन यही आ जाता है कि राष्ट्रीय उद्यान है कितने, तो उसका तो आंसर आपके पास क्या है, दो है। हमारे जो नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है हरियाणा में कितने हैं, दो हैं। वो कौन कौन से हैं, एक है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और दूसरा है कलेसर राष्ट्रीय उद्यान। तो सबसे पहले हम समझते हैं सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को, जो फर्रुखनगर गुरुग्राम के अंदर है। 1971 में इसे पक्षी अभ्यारण्य के रूप में विकसित किया गया था। जो सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान है, शुरुआत के अंदर इसको 1971 में पक्षी अभ्यारण्य के रूप में इसको डेवलप किया गया था। 1991, 1991, ठीक है, यहाँ पर आपको तारीख के साथ आप याद रखो तो 5 जुलाई, 5 जुलाई 1991, ठीक है, बिल्कुल सरकारी डाटा के साथ हम बात करेंगे। 5 जुलाई 1991 को जो है इसको राष्ट्रीय पार्क का दर्जा दिया गया, राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया 5 जुलाई 1991। ये डेट आपको ध्यान रखना है। अब इसके साथ साथ इसका ये भी पूछ लेते हैं कि कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, तो ये तीन सौ बावन एकड़ भूमि पे फैला हुआ है। जो आपका सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान है ये तीन सौ बावन एकड़ भूमि पे फैला है। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसको राष्ट्रीय पार्क का दर्जा मिला है। किसके लिए प्रसिद्ध है? प्रवासी पक्षियों के लिए, जिसमें स्पेशली जो मेंशन है वो है साइबेरियन सार्स। साइबेरियन सार्स के लिए ये फेमस है, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान। तो जो बात करें साइबेरियन सार्स वगैरह, वो जब आती हैं यहाँ पर ज़्यादा सिस्टम उनका क्या है, ये जो सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ, ये फर्रुखनगर एरिया, यहाँ पर नमक भी काफ़ी होता है और कहते हैं कि ये जो आ, मतलब डाइजेस्ट अच्छा हो जाता है, डाइजेस्ट के लिए भी आती हैं ये, आप इतना ध्यान रख सकते हो उनके बारे में साइबेरियन सार्स का, ठीक है, मतलब वो नमक को खा खाती हैं और उससे उनका डाइजेस्ट अच्छा होता है। तो एक तो साइबेरियन सार्स के लिए, प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है ये, उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना होती है, ठीक है, और तीन सौ बावन एकड़ में ये फैला हुआ है, गुरुग्राम के अंदर है। अगला हम बात करते हैं कलेसर राष्ट्रीय उद्यान। कलेसर पड़ता है यमुनानगर के अंदर। यमुनानगर स्पेशली हम बात करें फसल की तो यहाँ पर गन्ना बहुत ज़्यादा होता है, बारिश भी काफ़ी होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा बारिश आपकी अम्बाला के अंदर होती है, ठीक है, अम्बाला, पंचकूला, यमुनानगर, इन तीनों में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। और कलेसर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में हम बात करें तो ये सबसे पहले आपको पता है यमुनानगर के अंदर है। इस उद्यान की जो स्थापना है वो होती है भाई 8 दिसंबर 2003 को।
ये जो राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित होता है? 8 दिसंबर 2003 को, और ये 11,570 एकड़ के अंदर फैला हुआ है। अब दो हैं टोटल। अब इनमें से भी पूछा जा सकता है कि हरियाणा का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो आप बताओगे कालेसर राष्ट्रीय उद्यान। कब बना? 8 दिसंबर 2003 को। कहां पर है? यमुनानगर के अंदर है, और ये लाल रंग के जंगली मुर्गों के लिए भी प्रसिद्ध है। ठीक है, समझ आ गया। दो राष्ट्रीय उद्यान दोनों, एक उन्नीस सौ इक्यानवे में, एक 2003 में, एक तीन सौ बावन एकड़ में, एक ग्यारह हजार पाँच सौ सत्तर एकड़ में। तो यहाँ तक, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बनेगा तो आप गलत नहीं करोगे, ये मुझे विश्वास है आप पर। अब बात करते हैं हरियाणा के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य, इंग्लिश में जिनको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बोलते हैं। तो वर्तमान के अंदर हरियाणा में सात वन्य जीव अभ्यारण्य है, आठ नहीं करने, सात। अब पता चल जाएगा कौन सा इस लिस्ट से हटा दिया है और हटा के कहां पर उसको जो है किस श्रेणी में डाला गया है, वो बात भी आपको समझ आ जाएगी। सबसे पहला आपके सामने है कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य। एक तो राष्ट्रीय उद्यान था, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वन्य जीव अभ्यारण्य है यमुनानगर के अंदर। इस वन्य जीव अभ्यारण्य की हम बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को। तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को इसकी स्थापना हुई। उस टाइम पे, उस टाइम पे इसका जो एरिया था वो था तेरह हजार दो सौ नौ एकड़। समझते जाना इस बात को, तेरह हजार दो सौ एकड़ में, जो नौ एकड़ में फैला था ये। फिर इसका विस्तार हुआ, कब हुआ? तेरह जनवरी दो हज़ार, सन दो हज़ार को इसका विस्तार हुआ और इसमें दो सौ बाईस एकड़ भूमि और ऐड हो गई। तो अब देख लेना आप, तो हरियाणा का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य आपसे पूछे तो आंख मीच के बोल देना कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य। कालेसर वन्य जीव अभ्यारण्य जो यमुना नगर के अंदर पड़ता है। यमुना नदी यहीं से प्रवेश करती है, कलेसर से ही, ठीक है। यमुना नदी, और यमुना नदी के किनारे बसे होने के कारण इसका नाम क्या पड़ा है? यमुना नगर। यमुना नदी की लंबाई तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर है और हरियाणा के पूर्व दिशा में तीन सौ बीस किलोमीटर बहती है। क्लियर है, समझ आ गया? यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। वर्ग किलोमीटर में आपसे पूछ ले तो आप ये बता देना तिरेपन पॉइंट चार पाँच, ठीक है, तिरेपन पॉइंट चार पाँच वर्ग किलोमीटर में फैला है। मैंने ये एकड़ में आपको बता दिया, ऐसे ऐसे इसका विस्तार भी हुआ है। नेक्स्ट पर बात करते हैं बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। बीड़, बीड़ भी लिख देते हैं इसको, मैंने बीर लिख रखा है, बीड़ शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। ये अभ्यारण्य पड़ता है कहाँ पर आपका? ये पड़ता है कहाँ पर है? बीर शिकारगढ़ की हम बात करें तो ये पड़ता है पंचकुला के अंदर। पंचकुला उन्नीस सौ पचानवे में बना था, आपको पता है जिला, ठीक है। पांच कूपों के कारण और पांच झरनों के कारण इसका नाम पड़ा है पंचकुला। और हरियाणा में सबसे कम पॉपुलेशन पाँच लाख इकसठ हजार दो सौ तिरानवे इसी पंचकुला की है भाई। एरिया इसका आठ सौ अठानवे वर्ग किलोमीटर है। बीर शिकारगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना होती है उनतीस पाँच उन्नीस सौ सतासी को, उनतीस पाँच, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी को। एरिया की बात करें तो अठारह सौ छियानवे एकड़ में ये फैला हुआ है, या फिर वर्ग किलोमीटर में सात पॉइंट छः सात वर्ग किलोमीटर। ये इसमें भारतीय तेंदुआ, चित्तड़, सांबर ये वगैरह यहाँ पर प्रसिद्ध पशु इस बीर शिकारगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य में मिलते हैं जो पंचकुला के अंदर है। समझ आ गया। चलिए अगला है आपका छिलछिला वन्यजीव अभ्यारण्य। छिलछिला हरियाणा का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य पूछे तो छिलछिला, बड़ा पूछे तो कलेसर, ठीक है। कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, जो मैं बता रहा हूं वही करके आना आप, बिल्कुल आपके आंसर ठीक होंगे। अब बात कर रहे हैं हम छिलछिला की। इसकी स्थापना होती है 28 नवंबर 1986 को। 28 नवंबर 1986 को इसकी स्थापना होती है। समझ आ गया। और ये जो है 0.28 वर्ग किलोमीटर में, या मैं बोलूं तो इकहत्तर एकड़ में ये फैला हुआ है। राज्य का सबसे छोटा अभ्यारण्य है, इसे शौंठी वन भी कहते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि किस अभ्यारण्य को शौंठी वन के नाम से जाना जाता है, तो आप कहोगे छिलछिला वन्यजीव अभ्यारण्य। क्लियर है। तीनों में कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे जान सकते हैं, और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करा किया करो, ठीक है। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, आपका कोई पैसा इसमें खर्च नहीं होता है। <coughs> अगला है नाहड़ या फिर नाहर, ठीक है, नाहर भी लिख देते हैं और नाहड़ भी लिख देते हैं। नाहड़ वन्यजीव अभ्यारण्य है रेवाड़ी के अंदर, पित्तल नगरी रेवाड़ी के अंदर। इसकी स्थापना होती है 30 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को। 30 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को इसकी स्थापना होती है और ये 522 एकड़ या फिर 2.11 वर्ग किलोमीटर में फैला है। 522 एकड़। इसके अभ्यारण्य के अंदर शियार, लोमड़ी, काला हिरण, ठीक है, भूरा तितर या फिर चित्तल की बात करूं, या फिर जिसको आप रोज बोलते हो जो नील गायें होती हैं, वो सारे इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। नाहड़ वन्यजीव अभ्यारण्य जो रेवाड़ी में है। क्लियर है भाई। चलिए अगला है आपका भिंडावास। भिंडावास और खप्परवास दोनों ही झज्जर में पड़ते हैं, ये वन्य जीव अभ्यारण्य है। और अब बात करते हैं यहाँ पर भिंडावास की। सबसे पहले झज्जर, जिसको हम शहीदों का शहर कहते हैं, इस भिंडावास अभ्यारण्य है जो आपका भिंडावास, इसकी स्थापना आपसे पूछी जाए तो इसकी स्थापना कब हुई है? 5 जुलाई 1986 को। 5 जुलाई उन्नीस सौ एक सेकेंड भाई, यहाँ पर मेरे से तारीख थोड़ी सी आगे पीछे लिखी गई है, ठीक है, थोड़ा देखना इसको आप। ये जो है सात पाँच उन्नीस सौ छियासी, मतलब सन तो ठीक है उन्नीस सौ छियासी, तो थोड़ा ही आगे पीछे हो गया, इसको आप थोड़ा सा ध्यान कर लो। पाँच सात मई उन्नीस सौ छियासी राइट होगा। क्षेत्रफल है इसका एक हज़ार सोलह एकड़, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें राज्य में स्थापित पहला वन्य जीव अभ्यारण्य यहाँ है, ये राज्य में पहला जो है वन्य जीव अभ्यारण्य स्थापित किया गया था, ये भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य पहला यही स्थापित हुआ है। याद रखना आपको, पहला कौन सा पूछ ले तो भिंडावास कहोगे। यहाँ भिंडावास सुंदर झील, ये अपनी सुंदर झील के लिए जाना जाता है। यहाँ पर भूरे हंस, लाल बुलबुल के लिए भी प्रसिद्ध है ये। और राज्य में सबसे आर्द्र भूमि का स्थान भी भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य है। कितने एकड़ में फैला है? एक हजार सोलह एकड़ में ये फैला हुआ है, ठीक है। समझ आ गया, कोई डाउट नहीं होगा यहाँ तक आपको, अच्छे से क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं सिक्स नंबर का खपरवास वन्यजीव अभ्यारण्य, झज्जर के लिए है, पक्षी विहार भी कहते हैं। इसकी स्थापना है वो हुई है तेईस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, ठीक है। खपरवास की स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर जो है इसकी स्थापना होती है। और ये दो सौ चार एकड़ में फैला हुआ है, जीरो पॉइंट आठ दो वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। खापड़वास झील, मतलब झील क्योंकि पक्षी हैं तो इसके साथ छोटी मोटी बनाई गई है, तो इसको ज़्यादा आपको याद करने की जरूरत नहीं है। बस खपरवास वन्य जीव अभ्यारण्य झज्जर में है, स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे, एरिया दो सौ चार एकड़ या फिर जीरो पॉइंट आठ दो वर्ग किलोमीटर। तो झज्जर में दो हो गए, भिंडावास सबसे पहले बना उन्नीस सौ छियासी के अंदर, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अब लास्ट है आपका खोल ही रेतान वन्य जीव अभ्यारण्य, खोल ही रेतान, ठीक है। तो ये पड़ता है आपका पंचकुला के अंदर, पंचकुला के अंदर। इसकी स्थापना होती है दस दिसंबर दो हज़ार चार को, लेकिन इसका विस्तार होता है कब? विस्तार होता है इसका जो है दो हज़ार सात में, ठीक है। विस्तार होता है खोल ही रेतान जो पंचकुला में है, और ये जब दो हज़ार चार में बना था तो ये पचपन सौ एक एकड़ में था, और अब हम बात करें तो ये पैंसठ सौ तिरसठ एकड़, ठीक है। याद रखना इसका विस्तार हुआ है दो हज़ार सात, शुरुआत में दो हज़ार चार में बना, लेकिन दो हज़ार सात में इसका विस्तार हुआ, पंचकुला में पड़ता है। तो ये सात आपके वन्य जीव अभ्यारण्य है। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे जरूर पूछ सकते हैं। अब आपके रह गए दो वन्य जीव संरक्षण केंद्र, जो संरक्षण या फिर आरक्षित बोलते हैं हम जिसे, संरक्षण आरक्षित। तो एक तो है आपका सरस्वती वन्य जीव संरक्षण केंद्र जो कैथल में पड़ता है, जो 2007 में सरस्वती जो आपका वन्य जीव संरक्षण केंद्र है 2007 में इसको संरक्षित किया गया और ये 11,003 एकड़ भूमि में फैला हुआ है। 11,003 एकड़ भूमि में, याद रखना आपको। इसे सोनसर अभ्यारण्य भी कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। अगला है आपका बीरबारा। बीरबारा या बीर बीरबाड़ा वन बोलते हैं, बीरबारा वन्य जीव संरक्षण है, ये जींद के अंदर है। ये दोनों एक साथ ही जो है हम बात करें तो संरक्षित हुए थे 2007 में। ये सिर्फ 1036 एकड़ में फैला है। तो सबसे छोटा आपसे वन्य जीव संरक्षण केंद्र पूछे तो बीरबारा, बड़ा पूछे तो सरस्वती। क्वेश्चन को सबसे पहले सब बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, कहीं आपको मिस्टेक नहीं करनी है। तीसरी कैटेगरी रह गई अब हमारी सामुदायिक आरक्षित। सामुदायिक आरक्षित की हम बात करें तो पहला नाम आता है सामुदायिक आरक्षित में दो हैं, एक तो है आपका अबूब शहर वन्यजीव और एक है गोल्डन जुबली ब्रह्म सरोवर जो कुरुक्षेत्र में है। तो अबूब शहर पहले ये वन्य जीव अभ्यारण्य होता था, ठीक है, वन्य जीव अभ्यारण्य सबसे बड़ा, लेकिन वर्तमान में कलेसर है, ये माइंड में जहन में बैठा लो। अबूब शहर पड़ता है सिरसा में, जो सिरसा सबसे बड़ा है, बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर एरिया में जो फैला हुआ है। <clears throat> तो इसका एरिया है अट्ठाईस हजार चार सौ बानवे, ठीक है, एकड़, अट्ठाईस हजार चार सौ बानवे एकड़ है। राज्य में 2018 से पहले आठ वन्यजीव अभ्यारण्य होते थे, वर्तमान में सात हैं, क्योंकि 14 मार्च 2018 को अबूब शहर वन्यजीव अभ्यारण्य को सिरसा में है जो उसको सामुदायिक आरक्षित वन क्षेत्र बना दिया गया है, इसलिए वर्तमान में सात वन्यजीव हैं, याद रहेगा। तो <clears throat> कब बनाया गया इसको? 14 मार्च 2018, लेकिन ये इससे पहले ही बन गया था 19 जुलाई 2017 में, ये 18 में बना। गोल्डन जुबली ब्रह्म सरोवर, ठीक है, कुरुक्षेत्र में पड़ता है और ये सिर्फ नवासी एकड़ में है। तो यहां तक आपको चार पॉइंट जो इन चारों टॉपिक पे हमने बात करी। सबसे पहले हम राष्ट्रीय उद्यान की बात करी जिसमें दो थे, फिर हमने वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करी जिसमें सात थे, फिर संरक्षण केंद्र की बात करी जिसमें दो थे, फिर सामुदायिक आरक्षित की बात करी जिसमें दो थे। तो I think आपको ये सारा टॉपिक है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। पीडीएफ के लिए आप कहाँ, टेलीग्राम से, या फिर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं थोड़ा टाइम जो है क्विज वगैरह लगा लूँ, ज़्यादा टाइम नहीं देना लगाना है आपको, ठीक है, तो यहाँ पर लगा सकते हो आप Hssc क्विज बाबा। ये स्पेशल इसीलिए बनाया गया है Hssc क्विज बाबा। तो यहाँ आप टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, यहाँ daily current affair topic wise तमाम चीज़ें क्लियर की जाती हैं बच्चों की। काफ़ी सारे 2000 बच्चे जुड़ चुके हैं अभी तो इसके अंदर, ठीक है, जो डेली प्रैक्टिस करते हैं। आप इंस्टा पे आप मुझे फॉलो कर लें, GK by Goswami sir, DM करके आप मुझसे किसी प्रकार की जानकारी ले सकते हैं। Target With Goswami, ये आपका मेन मेरा जो है टेलीग्राम चैनल है, यहाँ से आप जुड़ सकते हैं, at the rate target with Goswami. यहाँ पर आपको हज़ारों पीडीएफ्स हैं वो फ्री में मिलेंगी, ठीक है। और इस टॉपिक की पीडीएफ भी मैं यहीं डाल दूंगा, तो आप टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जुड़ जाइए, ठीक है भाई। इसके साथ साथ जो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप में दो कोर्स हैं, जिसमें एक हज़ार क्वेश्चन का कोर्स है एक तो बिल्कुल इक्कीस रुपये के अंदर, जिसमें आपको एमसीक्यू, जिसमें करंट अफेयर, स्टैटिक तमाम अच्छे अच्छे क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। और एक बाईस जिलों का कोर्स है, वो भी आप ले सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ चौवालीस रुपये में है वो। तो वो भी आप ऐप डाउनलोड करके आप सबसे पहले उसके अंदर आपको डेमो लेना है, पसंद आए तो ही आप परचेज करें, अन्यथा आप ना लें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.